हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। तो फ्रेंड्स, ये ना अभी इवनिंग का टाइम है और अभी यहाँ पर ना दूध मंगवाया मैंने मानू से और मैं इसे गर्म करने के लिए रख रही हूँ। जो पुराना वाला दूध है ना, थोड़ा सा ही वो बचा था तो मैंने अलग से वो ग्लास में रख दिया है और ये जो न्यू वाले पैकेट है ना, वो खोल के मैं गर्म करने रख दूँगी। और साथ ही ना मैंने यहाँ पे जो है वो ग्वार की जो फलियाँ होती हैं ना, वो बॉईल करने के लिए रख दी हैं। तो मैं थोड़ा सा ना पहले इनको बॉईल कर देती हूँ, उसके बाद मैं सब्ज़ी बनाती हूँ और साथ ही मैंने दूध उबालने के लिए भी चढ़ा दिया है गैस में। और ये देखिए, ये कुछ ना पार्ले जी के पैकेट्स जो हैं वो मान्या लेकर आई है अभी। तो ये भी मैंने सैनिटाइज़ करके रख दिए हैं, बस अभी ना इनको संभाल लूँगी। और अब ये ग्वार की फली ना मैंने ठंडी करने के लिए रख दी है छलनी में। जब ये थोड़ी सी ठंडी हो जाएगी ना फिर इनको अच्छे से छील लेंगे। और साथ में अभी जो है मुझे ये हरा धनिया छाट के रखना है, लेकर तो मैं कल आ गई थी शाम को, लेकिन ना छाटने का टाइम मुझे नहीं मिला। तो आज मैं बनाऊँगी golgappe और साथ में गोलगप्पों का ना तीखा वाला पानी। तो उसके लिए धनिया तो ज़रूरी होता ही है, तो पहले इनको छाँट लेंगे और उसके बाद फिर मैं आपके साथ शेयर करूँगी पानी की रेसिपी। तो ये देखिए, अभी ना मैंने ऑनलाइन सामान भी कुछ ग्रॉसरी का ऑर्डर किया था, वो भी भैया जस्ट अभी आके डिलीवर करके गए हैं। तो इनको भी अभी ऐसे ही रखा हुआ है, इनको बाद में जो है वो संभाल के रखूँगी। और देखिए, धनिए को ना मैंने अच्छे से धो लिया है और साथ में यहाँ पे दो या तीन मैंने हरी मिर्च ली है, थोड़ा सा अदरक और सूखा हुआ धनिया मैंने सॉरी सूखा हुआ पुदीना मैंने लिया है, क्योंकि फ्रेश पुदीना मेरे पास अभी नहीं है, तो मैं इस सूखे पुदीने का ही यूज़ करूँगी golgappe के पानी में। और साथ में ही यहाँ पे मैंने जीरा जो है ना वो भूनने के लिए रख दिया है। भी बॉईल करने के लिए मैंने रख दिए हैं। तो पहले हम क्या करेंगे, पुदीने को और जो सूखा हुआ पुदीना है, धनिया, मिर्च और अदरक को ना हम अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। तो ये देखिए, यहाँ पे मैंने सबको ग्राइंड कर लिया है और अब इनको ना हम छन्नी से अच्छे से छान लेंगे। इसको मैं छान कर ही यूज़ करती हूँ और इसका जितना भी ये जो प्लम्प है ना वो मैं अलग से निकाल लूँगी। तो इसको बस धीरे-धीरे करके क्या करना है, आपने थोड़ा-थोड़ा करके ना और पानी ऐड करते जाना है और जो भी इसका अर्क है ना वो अच्छे से निकाल लेना है। और उसके बाद और आप जितना पानी ऐड करना चाहें आप कर सकते हैं, आपको जितनी भी कंसिस्टेंसी चाहिए इस पानी की उस हिसाब से। तो ये देखिए, यहाँ पे मैं थोड़ा सा और पानी डालूँगी ताकि जो इसमें और भी मसाला ये सब लगा है वो अच्छे से साफ़ हो जाए। और फिर इनको अच्छे से और अच्छे से छान लूँगी। और ये देखिए, इतने अच्छी तरीके से ये छानना है जो छानना है ना कि बस ये देखिए प्लम्प जो है इसका वो इस तरीके से निकल जाए। और अब मैं जो मैंने इमली भिगो के रखी थी गर्म पानी में, इसको भी मैं अच्छे से ना हाथों से जो है वो मिक्स कर लूँगी और इसके भी प्लम्प को अलग कर लूँगी, पानी को अलग कर लूँगी छान के, ताकि इसका जो पानी है वो हम यूज़ कर सकें golgappe के पानी में। और साथ में जो थोड़ा सा पानी बचेगा ना, उसकी मैं सौंठ वाली जो है ना वो चटनी बनाऊँगी। जो सौंठ वाली चटनी होती है गोलगप्पों में जो हम यूज़ करते हैं वो वाली। तो देखिए आधा पानी मैं अभी डाल दूँगी इसमें और आधा मैं बचा के रख दूँगी। और ये देखिए सबसे पहले ना मैंने क्या किया है, जो हींग है, मोटी वाली हींग है, उसको मैं पीस लूँगी और फिर इस हींग को मैं पानी में डालूँगी। हींग से जो है ना वो golgappe के पानी में बहुत अच्छा फ्लेवर आता है और ये जो है डाइजेशन के लिए भी बहुत अच्छी होती है। तो हींग डालूँगी। ये देखिए हींग मैंने डाल दिया है और उसके बाद जो जीरा मैंने भून के रखा था उसको भी मैं दरदरा सा जो है ना कूट लूँगी इसमें। तो पानी जितना अच्छा tasty होगा ना golgappe खाने का मज़ा उतना ही अच्छा आता है। मैं तो कहीं भी अगर golgappe खाती हूँ ना तो सबसे पहले उनको बोलती हूँ मुझे पानी टेस्ट कराओ, उसके बाद ही golgappe खाऊंगी। और यहाँ पे देखिए मैंने थोड़ा सा डाल दिया है काला नमक और उसके बाद मैं यहाँ पे डाल रही हूँ अपना चाट मसाला। तो चाट मसाले के से भी फ्लेवर अच्छा आता है और साथ ही मैंने इसमें जो है ना वो लाल मिर्च पाउडर भी डाल दिया है। इससे जो तीखापन है ना वो बढ़ जाएगा, खट्टा और तीखा टेस्ट अच्छा लगता है। और फिर मैंने बूंदी डाल दी है।
क्या बोल रही है दीदी? दीदी क्यों रो रही है?
इसकी मम्मी ने मारा उसको।
क्यों रो रही है दीदी? दीदी क्यों रो रही है? क्यों रो रही है? हाँ, क्या हुआ? अरे हुआ क्या? अरे क्या हुआ? कोई बात नहीं, एक्टिंग कर रही है। हाँ एक्टिंग कर रही है दीदी, एक्टिंग कर रही है।
तो देखिए यहाँ पे मैंने आलू जो बॉईल किए थे उनको कट करके रख दिया है और अब मैं ना यहाँ पे सब्जी की भी तैयारी कर रही हूँ, ग्वार की सब्जी बना लूँगी। और साथ में जो मेरी सिस्टर है ना यहाँ पे सौंठ वाली चटनी बना रही है। तो इसमें हमने जो है वो इमली का पानी डाला है, गुड़ डाला है और अभी जो सिस्टर है ना वो डाल रही है काला नमक। और इसको ना फिर अच्छे से हम उबाल लेंगे। और ये सूखा हुआ ना अदरक डाल रहे हैं। तो इनको, इसको ना आप काफ़ी अच्छे से आपको उबालना है ताकि ये थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए। और अब डाला है यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर और साथ ही इसमें काली मिर्च भी डलेगी, तो काली मिर्च भी डाली है हमने इसमें। तो यहाँ पे देखिए मैं सब्जी के लिए ना जो है प्याज को भून दे रही हूँ।
और उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ कुटा हुआ लहसुन। ग्वार की फली मुझे बहुत tasty लगती है। आलू के साथ या बिना आलू के भी आप इसको खाएँ, बहुत अच्छा लगता है। लेकिन थोड़ा सा ना मैं पहले इनको, उसको उबाल लेती हूँ। तो मैंने सब्ज़ी में ना यहाँ पे अभी डाला है जो है लाल मिर्च, धनिया पाउडर, हल्दी और नमक मिक्स करके डाल दिया है। तो अभी यहाँ पे मसाले जो है ना वो भुन रहे हैं और साथ में ही जो है वो जो गुड़ वाली खट्टी मीठी चटनी है ना वो भी बन रही है। तो अब मैं इसमें डाल दूँगी टमाटर। तो बस जब टमाटर भी अच्छे से गल जाएंगे ना उसके बाद फिर मैं इसमें सब्ज़ी डालूँगी।
हो गया हो गया।
तो ये देखिए टमाटर मेरे गल चुके हैं और अभी सबसे पहले मैं इसमें डालूँगी आलू और जब आलू थोड़े से पक जाएंगे उसके बाद मैं इसमें ग्वार की फली डालूँगी। तो देखिए अब जो है ना आलू हल्के से पक चुके हैं तो मैं इसमें डाल दूँगी फलियाँ। और इसके साथ ना हम अभी जो है वो रायता भी बनाएंगे। तो सब्जी, रायता और रोटियां गर जो हैं वो बाद में गरम-गरम बनेंगी। पहले तो क्या है ना वो golgappe हम लोग खा लेंगे, फिर उसके बाद जो है रात के डिनर में ये सब्जी जो है वो खाएंगे। और देखिए अभी जो है मिट्ठू भी आई हुई है, सिस्टर भी आ गई हैं, सब आ गई हैं ना। तो आज हमने सोचा कि मिलके golgappe बनाए जाएं क्योंकि सबको बहुत पसंद आते हैं। और ये देखिए सब्जी मेरी बिल्कुल हो चुकी है अब रेडी। और यहाँ पे ना जो चटनी है वो भी अभी पक रही है। इसको पकने में काफ़ी टाइम लगता है ताकि ये ना जितना पकाओगे उतनी थिक होगी। और यहाँ पे जो है सिस्टर ना फटाफट जो है golgappe तल रही हैं। और ये golgappe ना मैं रेडीमेड ही लेके आई थी, बस इसको घर पे आप तलिए, बहुत अच्छे से बन जाते हैं। पानी हम लोग घर में ही बना लेते हैं। आ, मतलब कई बार तो ये है कि golgappe भी मैं घर पे ही बनाती हूँ, लेकिन ये वाले जो थे ना वो पड़े हुए थे तो हमने कहा कि इनको ही फ्राई कर लेंगे और साथ में पानी बना लेंगे। तो देखिए कितने अच्छे से मोटे-मोटे से ये फूल रहे हैं। दो तीन जो थे ना शुरू-शुरू के, तेल शायद अच्छे से गर्म नहीं हुआ था तो दो तीन जो है ना वो ही पिच के और उसके बाद अच्छे से ना फूले फूले golgappe हैं ना वो निकले। ये देखिए इनको पलटने की भी ना ज़रूरत ऐसे नहीं पड़ रही थी, अपने आप ही ये पलट जा रहे थे देखिए। तो और काफ़ी जल्दी भी ये बन जाते हैं। तो हमने सोचा चलो आज ना golgappe ही बनाते हैं, काफ़ी टाइम से खाए भी नहीं हैं। तो ये देखिए golgappe हमारे बनके हो गए हैं तैयार। पानी भी हमारा चटपटा तीखा बन चुका है और साथ में ही गुड़ की खट्टी मीठी इमली वाली चटनी। और सच में ये इतने ज़्यादा tasty हुए थे ना, आ, क्या बताऊं। आप भी ना ये वाली रेसिपी ज़रूर, जिस तरीके से मैंने आपको पानी बताया है ना बनाना, उस तरीके से बनाइएगा, बहुत आपको पसंद आएगा।
और सब्ज़ी में ना मैंने अभी ऊपर से थोड़ा सा जो है वो गरम मसाला डाला है तो सब्ज़ी भी रेडी हो गई।
तकी
हाँ।
मेरे इयरिंग कहाँ है? आप गुस्से में थे ना उधर टीवी में।
अच्छा किससे गुस्सा कर रही थी मैं?
तो आप अपने दोस्तों के साथ।
दोस्तों के साथ? कितनी छोटी थी मैं? इतनी छोटी? इतनी छोटी थी?
हाँ।
अच्छा।
इतनी छोटी होना है। आ, चलो अब इसमें देखते हैं इसमें कौन कौन है।
तो यहाँ पे देखिए अब मैं ना सबको ग्लासेस में पानी भर के दे रही हूँ। हमने बोला सब अपना अपना ना आ, ले लो ग्लास और जिस तरीके से पानी पीना है उस तरीके से पीना। तो साथ में golgappe भी दे दूँगी तो सब मिलजुल के खा लेंगे और मिलजुल के खाने का तो ना मज़ा ही कुछ और है। जब सब आ जाते हैं घर में और मिलके खाते हैं ना तो बहुत अच्छा लगता है। हर चीज़ का जो टेस्ट है ना वो और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो ये देखिए हमारी मिट्ठू को कितनी एक्साइटेड है वो गोलगप्पों को लेकर। वो पानी ना नहीं पीती है, जस्ट ऐसे ही जो golgappe हैं ना वो सोट की चटनी के साथ और आलू को डाल के खाती है। बहुत पसंद आते हैं उसको इस तरीके से golgappe खाना।
मिट्टू कैसा हो रहा है?
सब
कितना अच्छा।
तो देखिए यहाँ पे ना अब जो है सिस्टर रोटी बना रही है, उसने मुझे बोला कि दीदी रोटी ना मैं गरम गरम बनाऊंगी और आप ना बस परोसो फटाफट।
झुकेगा नहीं।
क्या बिट्टू?
पुष्पराज पुष्पा झुकेगा नहीं।
अरे अनु ऐसे अच्छे तरीके से करके बोलो ना।
पुष्पराज पुष्पा झुकेगा नहीं।
झुकेगा नहीं।
तो फ्रेंड्स बस अब सब ना जा चुके हैं और काम मेरा हो चुका है। बस ये है किचन वगैरह साफ़ हो गया, आधे बर्तन धुल गए हैं, आधे मैंने अभी और धोने हैं फ्रेंड्स। तो चलिए बस फ्रेंड्स मेरा आज का ये व्लॉग यहीं तक का था। किसी भी कारण से अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा।